हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में आपकी मैम आपको पढ़ाएंगी मात्राओं का ज्ञान। तो इस वीडियो में बने रहें एंड तक। ये व्याकरण की बुक में से मैम पढ़ाने वाली हैं आपको और grade1 के लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं।
मात्राएं और शब्द। कल कक्षा में शिक्षिका ने विद्यार्थियों को स्वर और व्यंजन सिखाए थे। कक्षा में सबसे ज़्यादा उत्साहित स्नेहा थी, क्योंकि उसने स्वर और व्यंजन सीखने के बाद घर जाकर एक कहानी बनाई थी, जिसे वह शिक्षिका को दिखाना चाहती थी। उसकी लिखी कहानी है, एक तोता था मिठाउर आम पिन्हर हई। देख रहे हैं, बच्चे की लैंग्वेज है ये, बच्चे ने अपने आप से कहानी बनाई है। शिक्षिका ने जब उसकी लिखी हुई कहानी पढ़ी तो वह ठीक से समझ नहीं पाई। उन्होंने कहा कि स्नेह, तुमने स्वर और व्यंजन तो जान लिए, किंतु उनका शब्द बनाने में किस तरह प्रयोग करना है वह मैंने तुम्हें नहीं समझाया, इसलिए तुमने गलतियां की हैं, किंतु तुमने स्वर और व्यंजन को समझकर उनका अभ्यास किया, यह तुमने बहुत ही प्रशंसनीय कार्य किया है। आज मैं तुम्हारी गलतियों को सुधारने में तुम्हारी मदद करूंगी, क्योंकि मैं तुम्हें आज मात्राएं पढ़ाने जा रही हूँ। मात्राएं समझने के बाद स्नेहा को शिक्षिका ने कहानी ठीक करने करके लिखने को भी कहा। बच्चे, आ को छोड़कर सभी स्वरों की मात्राएं होती हैं, ये व्यंजनों के साथ लगती हैं, जिससे शब्द बनते हैं। अब देखेंगे स्वरों की मात्राएं। अब आ की कोई मात्रा नहीं होती, आ मात्रा है मामा, ई छोटी ई खिल, ई बड़ी ई की मात्रा शीशी, छोटा ऊ की मात्रा गुण, बड़ा ऊ की मात्रा फूल, ऋषि री की मात्रा कृपा, ए केला, ए पैसा, ओ मोर, औ कौन। मात्रा का ज्ञान होने के बाद स्नेहा ने कहानी इस तरह लिखी। एक तोता था मीठू राम, पिंजरा ही मीठू राम का घर था और वही उसकी दुनिया। मीठू राम की आवाज़ बड़ी अच्छी थी, पर वह सिर्फ रात को ही गाता था। हमने अब इस पाठ में क्या सीखा? आ स्वर की कोई मात्रा नहीं होती, मात्राएं व्यंजनों के साथ लगकर शब्द बनाती हैं। अब हम वर्कशीट पढ़ेंगे। सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। आ की मात्रा ये होती है, छोटी ही होती है या नहीं होती? नहीं होती।
ओ की मात्रा कैसी होती है? ये होती है। ओ की मात्रा कैसी होती है? ये होती है। उसके बाद चित्रों को देखिए और उचित स्थान पर मात्राएं लगाएं। किताब, केला, कुर्ता, कौवा, कील, कान, मोर, मछली। चित्रों को उनके सही नाम से मिलाइए। पहला नाम पढ़ेंगे हम, क्या है? पपीता। पपीता आपको कहाँ दिख रहा है बच्चों? मिला देंगे। घर, घर कहाँ पे दिख रहा है? साइकिल, पेड़, पतंग, जूता, टमाटर, केला।